Hello दोस्तों, कैसे हो? उम्मीद है आप सभी लोग अच्छे होंगे। दोस्तों, हमारी ज़िंदगी में बहुत से इत्तेफाक ऐसे होते हैं जिसके बारे में हमें पता भी नहीं होता है, लेकिन जो इत्तेफाक इत्तेफाक से कैमरे में कैद हो जाते हैं वो हमेशा याद रहते हैं। और कुछ इत्तेफाक तो ऐसे होते हैं जो दिमाग घुमा देते हैं। आज की इस वीडियो में मैं आपको अमेजिंग Coincidence और परफेक्ट टाइम पर खींची गई कुछ फनी और चौंका देने वाली पिक्चर्स दिखाने वाला हूं। तो दोस्तों वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें, क्योंकि आखिरी में जो पिक्चर है वो आपका दिमाग घुमा देगी। और अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें। दोस्तों, आपने आसमान में बादलों से अलग अलग शेप और डिजाइन तो बनते देखा ही होगा, लेकिन इनमें से सबसे ज़्यादा अनोखा शेप ये है। ये एक योद्धा की तरह लग रहा है जिसने अपने हाथों में तलवार भी ले रखी है। दोस्तों, ये पिक्चर तो अपने आप में ही एक अनोखा है। ये लड़की चादर को झाड़ रही है, पर फोटो इतनी अच्छे टाइमिंग पर ली गई कि इसको देखकर लग रहा है कि कोई लड़की के सामने लाल रंग की चादर ओढ़कर खड़ा है और उस लड़की को देख रहा है। अब इसको देख लो, ये है आलू, पर ये आलू कम एक मेंढक ज्यादा लग रहा है। अब इस गाजर को देख लो, ये गाजर एक इंसानी पैर की तरह लग रहा है। वैसे यार, क्या आप ऐसे सब्जी खाना चाहोगे जो एक मेंढक और इंसानी पैर की तरह लग रहा हो? हमें कमेंट बॉक्स से कमेंट जरूर करें। अब यार आप इस पैंट को देख लो, इस पैंट को देखकर ऐसा लगता है ज्यादा दुखी इस दुनिया में और कोई नहीं है। यार इस दुखी पैंट के लिए तो एक लाइक बनता है। दोस्तों, खाना तो हम सभी लोग खाते हैं, पर खाना खाते वक्त क्या आपके साथ ऐसा इत्तेफाक हुआ है कि आप जो रोटी खा रहे हो उसकी शक्ल एक कुत्ते से मिलती हो? अब आपको पहले नज़र में लगा होगा कि ये एक राक्षस है, लेकिन नहीं, इसको ध्यान से देखो यार, ये एक टमाटर है। ये टमाटर को इस तरीके से काटा है जो दिखने में एक मॉन्स्टर की तरह लग रहा है। स्पाइडरमैन मूवी तो आपने देखी होगी और उसका ये सीन भी देखा होगा, लेकिन चलो अब मिलते हैं संतरों के स्पाइडरमैन से। अब ये देखिए संतरे का स्पाइडरमैन, क्यों है ना बिल्कुल सेम टू सेम। यूं तो लोग चाय और कॉफ़ी में बहुत सारे डिजाइन बना देते हैं, पर इस चाय को देखने के बाद आप क्या कहोगे जिसमें भारत का नक्शा बना है। और सिर्फ यही नहीं, बहुत सारे पिक्चर हैं जिनको देखकर आपके चेहरे पर स्माइल आ जाएगी। क्यों, सही कहा ना दोस्तों? ये तो बहुत ही गजब इत्तेफाक है। इस फोटो को आप जब पहली बार देखोगे तो ऐसा लगता है मानो छह पक्षी एक साथ उड़ रहे हों, लेकिन जरा रुको, इस फोटो को ध्यान से देखो, क्योंकि इस फोटो में नीचे के चार पक्षी नकली हैं जो एक बॉक्स पर छपे हैं, और जो पांचवा पक्षी है वो पक्षी नहीं बल्कि फटा हुआ कपड़ा है जो दूर से देखने पर एक पक्षी लगता है। लेकिन इन पांचों पक्षी के ऊपर एक रियल कबूतर है, लेकिन दूर से देखने पर ऐसा लगता है कि मानो छह पक्षी एक साथ उड़ रहे हों।
और दोस्तों इन लोगों को देखो, इन्होंने सेम टू सेम वैसे ही रंग के कपड़े पहने हुए हैं जैसे इनका बैकग्राउंड है। इनके और बैकग्राउंड के बीच में कोई डिफरेंस नहीं है। अगर आप इनको पहली नज़र में देखोगे तो आपको लगेगा ही नहीं कि यहाँ पर कोई खड़ा है। तो दोस्तों अब टाइम आ चुका है कि मैं उस फोटो के बारे में बताऊं। दोस्तों इस इमेज को ध्यान से देखना और बताना कि इसमें लड़की कौन है और लड़का, मतलब जो बैठा है क्या वो लड़का है या जो खड़ा है वो लड़का है। हमें भी बहुत कंफ्यूजन हुई थी इस इमेज को लेकर। तो दोस्तों इंतजार रहेगा आपके कमेंट का। तो दोस्तों बस इस वीडियो में इतना ही। तो दोस्तों कैसा लगा आपको ये वीडियो? तो दोस्तों ऐसी फोटो और वीडियो अगर आपके पास भी हैं तो हमें शेयर करें हमारे इंस्टाग्राम के हैंडल पर, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो दोस्तों जल्दी मिलेंगे आपसे नेक्स्ट वीडियो में। और दोस्तों इस वीडियो को देखने के लिए आप सभी लोगों का दिल से धन्यवाद।